आप एक मिनट बैटिए और सोचिए सुबह उठकर फ्रेश होने के बाद आपको सबसे पहले क्या करना है क्योंकि कुछ लोग सुबह उठने के बाद चाय या कौफी लेना पसंद करते हैं तो वहीं दूसरी तरफ कुछ लोग सीधा नाश्ता करना पसंद करते हैं कुछ ऐसे भी लोग हैं जो अपने स्वास्त को लेकर काफी सचेत रहते हैं और वो सुबह उठने के बाद सबसे पहले गरम पानी और शेहद लेते हैं या नैचरल हैल्दी ड्रिंक्स लेते हैं सुबह सुबह खाली पिट हमें क्या करना चाहिए इसके लिए हर आदमी का अपना-पना नजरिया होता है हाला कि कुछ चीजे ऐसी है जिसे सबसे पहले सुबह सुबह खाली पिट कोई भी आदमी इस्तमाल करना नहीं चाहेगा क्या हम में से कोई ऐसा होगा, जो सुबे सुबे खाली पेट मसालेदार फूट्स का सेवन करना चाता होगा इसी तरह सुबे सुबे खाली पेट लोग घी का भी इस्तमाल करना पसंद नहीं करते लेकिन कई सारे अध्यान और खास तोर पर हमारे आयुरुवेट के अनुसार सुबह खाली पिट नास्ते से पहले घी का सेवन करने से आपको ढेल सारे स्वास्ते संबंदी लाब मिलते हैं आयुरुवेट के नुसार घी शरीर की सभी कोशिकाओं को मजबूती देने का काम करता है इसलिए इसे रासा कहा जाता है आपको बता दे कि रासा एक तरह का न्यूट्रियंट्स है जिसका अगर खाली पिट सेवन किया जाए तो ये आपके शरीर की कोशिकाओं का पालन पोश जिससे आपकी तवचा में प्राकर्तिक निखाराता है और वो स्वस्त होती है गी आपकी स्किन की नैचरल नमी को बनाये रखता है और उसे ड्राइं होने से भी बचाता है गी का सिवन करने से आपको जोड़ों में दर्द और गठिया आदी की समस्या नहीं होती है क्योंकि गी एक नैचरल लुब्रिकेंट की तरह काम करता है गी में ओमेगा 3 फैटी एसिड भी होते हैं जो ऑस्टियो पोरेसिस होने की संभावना को कम करता है और हड्डियों को स्व सुबह सुबह खाली पेट इस्तमाल करते हैं तो आपके दिमाग की कोशिकाएं एक्टिव होती है और नर्व सिस्टम भी प्रेरित होता है जिसकी वज़े से आपकी मेमरी और सीखने की शमता आदी बढ़ती है इसके सेवन से आपको अल्जीमर जैसी बीमारी होने की भी करें तो इससे आपका मेटाबॉलिक रेट पढ़ता है और आपका वज़न भी कम होता है सबसे पहले सुबह खाली पेट गी का सेवन करने से आपके बाल स्वस्त रहते हैं क्योंकि इन्हें पूरे निट्रियंट्स मिलते हैं इससे आपके बाल मुलायम चमकदार होते हैं और यहां तक कि उनका जढ़ना भी बंद हो जाता है ऐसे लोग जिने दूद या दूद से बनी चीजों के इस्तमाल से पेट से जुड़ी समस्या होती हैं वो बिना किसी डर के घी का सेवन कर सकते हैं क्योंकि जब घी को खाली पेट सेवन किया जाता है तो यह उन लोगों को परभावित नहीं करता जिने दूद से बनी चीजो से दिक्कत होती है आपको बता दें कि घी में एंटी कैंसर गुण होते हैं जो आपके शरीर में कैंसर सेल्स को बढ़ने और उसे आपको इससे होने वाले मिर्ट्यू से बचाता है तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी ये जानक का उन लोगों को भी फायदा पहुते हैं तो दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक एहम जानकारी के साथ तब तक के लिए आप स्वस्त रहें और अपना और अपनी लोगों का ख्याल रखें